दोस्तों Bajaj Pulsar 125 BS6 और Bajaj Pulsar 150 neon edition BS6 की प्राइस में लगभग 10 से पंद्रह हज़ार रुपये का ही अंतर है और मॉडल और डिजाइन में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है, इसलिए आपको इन दोनों में से कौन सी Bike खरीदनी चाहिए मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। और इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने आपको दोनों बाइकों को दिखाकर बताया था कि दोनों बाइकों में क्या अंतर है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जरूर देख लें। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि आपको कौन सी Bike खरीदनी चाहिए, आपके लिए कौन सी Bike बेस्ट रहेगी। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Rahul versus Mintu bike channel को। इस चैनल पर आपको Bike और स्कूटर संबंधित कंपेयर की वीडियो मिलती रहती हैं, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं दोस्तों, और इस वीडियो को आप शेयर करें जिससे और भी लोग जान सकें। दोस्तों वैसे मैं कंपेयर की शुरुआत मॉडल और डिजाइन से करता हूं, लेकिन अगर आप यहां पर देखेंगे दोनों बाइकों को 125 और 150 को, तो दोनों देखने में आपको एक ही जैसी लगेंगी। लेकिन पल्सर 150 नियॉन एडिशन में आपको इंजन काउल भी मिलेगा जो कि आपको पल्सर 125 में नहीं मिलेगा। बस यहीं पर आपको अंतर मिलेगा, बाकी थोड़ा सा आपको कलर का अंतर मिल जाएगा, आपको कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं मिलेगा। अगर आप दूर से देखेंगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप एक सौ पच्चीस देख रहे हैं या फिर आप एक सौ पचास देख रहे हैं। तो यहाँ पर मॉडल और डिजाइन में कोई बहुत ज़्यादा टाइम खराब करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आप देख लें कि आपको कौन सी Bike पसंद आ रही है। दोस्तों वैसे तो मैं कई वीडियो में आप लोगों को स्पेक्स बता चुका हूं इन दोनों बाइकों को, लेकिन मैं कंपेयर कर रहा हूं इसलिए थोड़े बहुत स्पेक्स आपको जरूर बताऊंगा। तो बजाज पल्सर 150 में लगाया गया है एक सौ उनचास दशमलव पाँच सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर मिलती है चौदह एचपी की आठ हज़ार आरपीएम पर, और मैक्सिमम टॉर्क आपको मिलती है तेरह दशमलव चार न्यूटन मीटर की छह हज़ार आरपीएम पर। इसमें आपको पांच गियर मिलते हैं। सीट हाइट है इस Bike की Bajaj Pulsar 150 neon edition की सात सौ पचासी एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ एम एम, वजन है इस Bike का एक सौ चौवालीस किलोग्राम और पेट्रोल टैंक इसमें पंद्रह लीटर का लगाया गया है। और बजाज पल्सर 125 BS6 की बात करें तो इसमें एक सौ चौबीस दशमलव चार सीसी का single cylinder air cooled engine लगाया गया है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर मिलती है बारह एचपी की पचासी सौ आरपीएम पर और मैक्सिमम टॉर्क आपको मिलती है ग्यारह न्यूटन मीटर की पैंसठ सौ आरपीएम पर। इसमें भी आपको पांच गियर मिलते हैं। इसकी सीट हाइट है सात सौ नब्बे एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ एम एम, वजन है इस Bike का एक सौ चालीस किलोग्राम और पेट्रोल टैंक इसमें ग्यारह दशमलव पांच लीटर का लगाया गया है। और दोस्तों कुछ और स्पेक्स की बात करें दोनों बाइकों की, तो दोनों ही बाइकों में आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाएंगे और आगे आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, पीछे आपको नाइट्रॉक्स सस्पेंशन मिल जाएगा। दोनों बाइकों के मीटर में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं दिया गया है। अगर आप बॉडी लाइन देखेंगे तो लगभग बराबर ही दिखेंगे, सिर्फ इंजन काउल को छोड़ दिया जाए। आप चाहे तो इंजन काउल 125 सीसी में भी लगवा सकते हैं। तो यही इसमें अंतर है और यही इनमें स्पेक्स है। बाकी इंजन में थोड़ी सी पावर ज्यादा है बजाज पल्सर 150 में। एक और अंतर की बात की जाए तो अगर आप Bajaj Pulsar 150 neon edition लेते हैं तो उसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा, जो कि आपको 125 सीसी में नहीं मिलेगा। एक सौ सीसी में आपको EFI मतलब कि इसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक इंजेक्शन मिलेगा जो कि कार्बोरेटर वाला है, जबकि आपको 150 में आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको लगभग स्पेक्स बता दिए हैं। और दोस्तों माइलेज की बात करें दोनों ही बाइकों की, तो Bajaj Pulsar 125 BS6 आपको लगभग 50 से 55 तक की माइलेज दे सकती है, वो भी जब आप 50 से 60 की स्पीड के बीच में ही Bike चलाएंगे तभी आपको इतनी माइलेज मिल पाएगी, नहीं तो आपको 45 से 50 तक ही माइलेज मिल पाएगी। और अगर आप 150 नियॉन एडिशन BS6 में लेते हैं जिसमें फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम लगा है, तो ये Bike आपको लगभग 50 तक की माइलेज दे सकती है। कुछ कंडीशन में ये ज़्यादा भी दे सकती है अगर आप 50 से 60 की स्पीड के बीच में चलाएंगे। लेकिन इसका एक और बेनिफिट है कि इसमें फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम लगा है, अगर आप थोड़ा सा एक्सेलरेटर खींचते हैं, बढ़ाते हैं, तो भी माइलेज उसमें स्थिर रहेगी, ऐसा नहीं लगेगा कार्बोरेटर की तरह कि उसमें बहुत ज़्यादा पेट्रोल खा रही है। तो इसमें थोड़ा सा बेनिफिट आपको मिलेगा Bajaj Pulsar 150 neon edition में। और दोस्तों प्राइस की बात की जाए तो अगर आप Pulsar 150 neon edition BS6 में लेते हैं तो लगभग इसकी एक्स शोरूम प्राइस है छियासी हज़ार रुपये और Pulsar 125 neon एडिशन की लगभग एक्स शोरूम प्राइस है तिहत्तर हज़ार रुपये। ऑन रोड प्राइस के लिए आप अपने नज़दीकी डीलर पर जरूर संपर्क करें क्योंकि थोड़े से ज़्यादा या कम प्राइस हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आपको प्राइस, माइलेज, फीचर्स और स्पेक्स इन सारी चीज़ों को बता दिया है। अब हम निष्कर्ष की बात करते हैं हर वीडियो की तरह कि आपको कौन सी Bike यहाँ पर लेनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे हिसाब से अगर आप दस पंद्रह हज़ार रुपये देकर नियॉन एडिशन लेते हैं तो आपका क्या फ़ायदा होता है, सबसे पहले मैं आपको इसको बता देता हूँ। तो इस Bike में आपको सिंगल चैनल ABS मिल जाएगा जिससे आपकी ब्रेकिंग और ज़्यादा अच्छी रहेगी और आपका गिरने का खतरा बहुत ही कम हो जाएगा। दूसरी चीज़, इसके अंदर फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम लगा है, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर 150 सीसी की Bike आप खरीदते हैं तो उसको थोड़ा सा भगाकर जब चलाते हैं तो वहां पर कार्बोरेटर मॉडल वाली बाइकें थोड़ी सी कम माइलेज देती हैं और फ्यूल इंजेक्शन वाली बाइकों की माइलेज थोड़ी सी स्थिर रहती है। तो यहाँ पर आपको बेनिफिट ये होगा कि इस Bike में 150 सीसी Bike में 125 सीसी की तरह ही आपको माइलेज मिल जाएगी क्योंकि इसमें फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम लगा है दोस्तों। तो यहाँ पर इसका ये फायदा हुआ। अब अगर आप 125 सीसी Bike लेते हैं पल्सर 125 तो यहाँ पर दोस्तों आपको 10-15 हज़ार रुपये कम में ये Bike मिलेगी। दूसरी चीज़, इसके अंदर कार्बोरेटर लगा हुआ है, जब आप इसको बाद में रिपेयर करवाएंगे तो फिर आपको इसमें खर्चा भी कम आएगा। और वहीं अगर हम दूसरी तरफ बात करें पल्सर 150 नियॉन एडिशन की, तो उसमें फ्यूल पंप लगा है और फ्यूल इंजेक्शन लगा है, इसलिए उसमें ज़्यादा खर्चा होगा। लेकिन अगर आप इसी बात को दूसरी तरह से सोचेंगे तो जितना पल्सर 125 आपको माइलेज देगी उससे थोड़ी बहुत अगर ये सही चलाने पर ज़्यादा दे देती है माइलेज, तो वो जो पैसे आपके बचेंगे वो जाकर बाद में आप फ्यूल पंप या फ्यूल इंजेक्टर बदलवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि इतना जल्दी कोई खराबी नहीं आती है जितना जल्दी इसकी बात की जा रही है कि फ्यूल पंप खराब होगा तो क्या होगा दोस्तों। तो इसलिए आपको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। मेरे हिसाब से जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपके पास दस पंद्रह हज़ार रुपये लगाने के लिए हैं तो उसमें आपका बेनिफिट ये रहेगा कि आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिलेगा, साथ में उसमें आपको एबीएस भी मिलेगा जिससे आपकी ब्रेकिंग इंप्रूव हो सके। तो इसी के आधार पर पल्सर 150 मेरे हिसाब से ज़्यादा बेस्ट रहती है दोस्तों। लेकिन अगर आप जैसे कि पल्सर का पूरा मज़ा चाहते हैं और आप चाहते हैं कि बाद में उसमें खर्चे भी कम हो, आप उसको कहीं भी रिपेयर करवा सकें, तो इस कंडीशन में आपके लिए पल्सर 125 ज़्यादा बेस्ट रहेगी दोस्तों। तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं, प्राइस, माइलेज, फीचर्स, स्पेक्स और साथ में निष्कर्ष भी बता दिया है। अब आपको ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं। और दोस्तों मैं जल्द ही और वीडियो लेकर आने वाला हूं, कुछ दिन थोड़ा ज़्यादा देर हो गई, इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं दोस्तों। और आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए, हमारे चैनल पर आने के लिए, Rahul versus Mintu bike channel पर आने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।